Hello friends, welcome to online biology. आज हम करेंगे चैप्टर सेवन Evolution. इससे पहले के सिक्स चैप्टर चैनल पे डले हुए हैं, इलेवंथ क्लास के भी चैप्टर चैनल पे डले हुए हैं, जो कि एनसीईआरटी बेस्ड है। एनसीईआरटी में से ही मोस्टली किए गए हैं, जो लाइन इंपॉर्टेंट है उसको कोट करके ये चैप्टर्स पढ़ाए गए हैं। तो आज चैप्टर पढ़ेंगे हम Evolution, यानी कि मैन कैसे बना। अब यहाँ पर सिर्फ मैन कैसे बना ये नहीं, अर्थ पे कैसे लाइफ फॉर्म हुई, धीरे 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 ग्रेजुअली क्या चेंजेस आए और आज की मॉडर्न लाइफ जो है, मॉडर्न अर्थ जो है वो कैसे बनी, तो ये हम आज पढ़ेंगे Evolution में। और इसके मेन टॉपिक क्या होने वाले हैं, तो इसके मेन टॉपिक होने वाले हैं origin of life, life का origin कैसे हुआ, evolution of life form a theories, theories क्या दी गई कि लाइफ का Evolution कैसे हुआ, इस पर क्या थ्योरीज दी गई हैं, ठीक है। What are the evidences for evolution, evolution के एविडेंसेस क्या है, कैसे कह सकते हैं कि हम Evolution हुआ है, हम एज सच ऐसे नहीं थे जैसे आज हम हैं, हमारा Evolution हुआ है, हमारे अंदर चेंज आए, हमारे अंदर अडेप्टेशन से चेंजेस आए या म्यूटेशन से चेंजेस आए, हमारी स्पीसीज कैसे बनी है, तो इसके क्या एविडेंसेस हैं, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। What is adaptive radiation, ये क्या है ये पढ़ेंगे हम। बायोलॉजिकल Evolution क्या है, मैकेनिज्म क्या रहा Evolution का, Hardy-Weinberg Principal, इस पर थोड़ा थोड़ा सा मैथ्स भी है, है ना, जिन्होंने एट्थ तक मैथ्स पढ़ी होगी वो आराम से इसको कर लेंगे, छोटी सी इक्वेशन इसमें यूज होती है। अब ब्रीफ अकाउंट ऑफ Evolution और origin and evolution of man, man का भी पढ़ेंगे हम कि मैन कैसे इवोल्यूट हुआ, आज का जो मैन है पहले कैसे दिखता था और वो उस कंडीशन से यहाँ तक कैसे पहुँचा है, ठीक है। तो जो Evolution एक्चुअली में इवोल्यूशनरी बायोलॉजी है वो क्या है, स्टडी ऑफ हिस्ट्री है, लाइफ फॉर्म ऑफ अर्थ। तो एग्जैक्टली Evolution क्या है, तो इसके लिए हम कि आ, आगे नेक्स्ट चैप्टर करेंगे तो origin of life. देखो origin of life से हम पढ़ेंगे पहले यूनिवर्स कब बना, तो ऐसा कंसिडर किया जाता है कि टू बाया यानी billion years ago universe form हुआ, ऐसे बिग बैंग एक हुआ, बड़ा सा धमाका हुआ और चारों तरफ क्लाउड्स एंड गैसेस जो है वो फैल गई। फिर धीरे धीरे वो गैसेस जो है वो कंडेंस होती चली गई। कंडेंस होने में क्या हुआ, कंडेंस होती चली गई, तो कंडेंस होने के बाद धीरे धीरे प्लेनेट्स, स्टार्स, गैलेक्सीज ये सब जो है फॉर्म होने लगे, ठीक है। और इट इज़ कंसीडर्ड कि जो सोलर सिस्टम है मिल्की वे गैलेक्सी में वो बना उसके बाद। और ऐसा देखो यूनिवर्स तो ट्वेंटी बाया यानी ट्वेंटी बिलियन ईयर्स एगो जो है कंसिडर किया जाता है, बना कि ट्वेंटी बिलियन ईयर्स एगो बना है यूनिवर्स। और अर्थ को ऐसा कंसिडर किया जाता है कि फोर पॉइंट फाइव बाया यानी बिलियन ईयर्स बैक जो है, बिलियन ईयर्स एगो जो है वो अर्थ बनी। और लाइफ का जो सिम्टम था यानी कि लाइफ फॉर्म जनरेट जो हुई, ये नहीं मैं कहती कि ह्यूमन जनरेट हो गए, पौधे जनरेट हो गए, लेकिन लाइफ फॉर्म जो जनरेट हुई वो फोर बाया यानी फोर बिलियन ईयर्स एगो, ठीक है, four year four billion years back life originate होना स्टार्ट हो गई। तो क्या हुआ कि जब देखो जो अर्थ का प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर था, अभी हम आगे भी पढ़ेंगे, उसमें ऑक्सीजन नहीं थी, ठीक है, ऑक्सीडाइज्ड एनवायरनमेंट नहीं था, रिडक्टिव एनवायरनमेंट था, ऑक्सीजन नहीं थी उसके अंदर, उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड थी, हाइड्रोजन थी, ठीक है, मीथेन थी और अमोनिया थी। इट इज़ कंसिडर्ड कि ये ये गैसें थी उसके अंदर। तो क्या हुआ कि जब लाइटनिंग हुई तो हाइड्रोजन पे लाइटनिंग गिरी तो इसने कार्बन डाइऑक्साइड के साथ किया और ऊपर चला गया वेपर्स की फॉर्म में, वाटर वेपर्स इससे बन गए, ठीक है। जब वाटर वेपर्स ऊपर कंडेंस हुए तो नीचे आए, और जो डिप्रेशंस थे ना अर्थ में, देखो अर्थ क्या थी, गोल तो थी बिल्कुल, ऐसे नहीं थी ना, बिल्कुल समतल नहीं थी वो, उसमें क्या थे कि डिप्रेशंस थे, एलिवेशंस थे, इस तरह से थी अर्थ, है ना, ऐसे थी। तो जो ये डिप्रेशंस थे ना अर्थ के अंदर, इसमें पानी भर गया, वाटर भर गया। अब फिर वाटर में क्या हुआ, वाटर में ये वाटर ऐसा तो था नहीं जैसे आज का ठंडा सा पानी है, ऐसा तो नहीं था, ये हॉट सूप था, जैसे हम लोग पानी गर्म करते हैं ना, वो हॉट उबलता हुआ सूप था। और ये ऐसे भी नहीं था कि बिल्कुल बॉईल हो रहा था, इसमें लाइफ जनरेट हो सकती थी, लाइफ पैदा हो सकती थी, ऐसे ऐसे कंडीशंस थी। तो अमोनिया ये सब अभी हम एक्सपेरिमेंट में पढ़ेंगे कैसे हुआ, स्पोर्ट्स कैसे प्रोड्यूस हुए। सबसे बस मेन ध्यान रखने की चीज़ ये है कि वाटर में जो है वो लाइफ बनी, ठीक है। और पहले जो एनवायरनमेंट था, अर्थ का जो एनवायरनमेंट था वो रिडक्टिव एनवायरनमेंट था, ठीक है, वो ऑक्सीडाइजिंग नहीं था, धीरे धीरे ऑक्सीजन बनी। तो ये सबसे पहले हमें किसने बताया, तो एक रशियन साइंटिस्ट थे ओपरिन, ठीक है, और एक थे इंग्लैंड के साइंटिस्ट हेल्डन। तो ओपरिन और हेल्डन ने ये हमें बोला नाइनटीन, उन्होंने बोला कि भाई ऐसा है, प्री एग्जिस्टिंग जो लाइफ थी ना, उन्होंने बोला कि life couldn't have come from pre existing non living molecule, कि उन्होंने बोला कि जो नॉन लिविंग बायोमोलिक्यूल्स है ना, उन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स है, उनसे बनी है अर्थ। तो वो कैसे बनी है, तो उन्होंने कहा केमिकल Evolution है। कैसे है केमिकल Evolution? देखो अर्थ में सिर्फ कुछ नहीं था, लाइफ वगैरह कुछ नहीं थी, बस कंप, कंपोनेंट्स थे। तो उन्होंने कहा कि जो ये मीथेन, अमोनिया, इन सबको मिलकर के ना ये स्ट्रक्चर बन गए, ये स्मॉल मॉलिक्यूल्स बन गए, फिर उसके बाद लार्ज मॉलिक्यूल्स बन गए, और उसके बाद कोकरवेट्स और माइक्रोस्पोर जैसे बन गए, लेकिन वो एक्चुअली में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते थे, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म बन गए। अब उन्होंने कहा कि अच्छा ये हुआ तो हम तो नहीं मानेंगे इसको, तो इसके लिए मिलर साइंटिस्ट आए, उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को करके दिखाया। अब कैसे करके दिखाया ये मैं डायग्राम से बताऊंगी, क्योंकि हम सारी चीज़ें डायग्राम से समझते हैं, ज़्यादा अच्छे से समझ में आती हैं। तो यहाँ देखो, ये था मिलर का एक्सपेरिमेंट, ठीक है, एक मिनट, ये मिलर का एक्सपेरिमेंट है यहाँ पर, हाँ ठीक है। अब यहाँ पर देखो उन्होंने क्या किया, एक यहाँ पर बॉइलिंग वाटर के लिए ट्यूब लगा दी, ठीक है, बॉइलिंग होता रहा, यहाँ वैक्यूम पंप लगा दिया, और यहाँ इस चैम्बर में इन्होंने गैसेस ले ली। ये गैसेस के नाम रखने हैं, याद रखने हैं, अमोनिया, मीथेन, वाटर वेपर्स की फॉर्म में थे, ठीक है, पानी ऐसे नहीं था, वाटर वेपर्स की फॉर्म में था, और हाइड्रोजन। ये गैसेस इन्होंने ले दी और यहाँ इलेक्ट्रोड लगा के स्पार्क करा दिया, जैसे कि इलेक्ट्रिक, जैसे कि जब पानी बारिश होती है तो बादल गरजते हैं ना और बिजली कड़कती है, तो वो वाली इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने के लिए इन्होंने इलेक्ट्रोड लगा दी।
सॉरी तो वाटर आउट के लिए यहाँ पर वाटर इन के लिए ये क्या ठंडा करने के लिए इसको, क्योंकि यहाँ पे बड़ा गर्म हो जाएगा ये सब चीज़ें स्पार्क से तो ठंडा करने के लिए यहाँ कंडेंसर लगा दिया, वाटर इन और आउट कर दिया। फिर ये जो इसका जो पानी था ये यहाँ से, ये जो इस सबसे जो हमें बना हमारा लिक्विड वो यहाँ आ गया और यहाँ पे आकर ये जो है यहाँ पर स्टोर हो गया, ठीक है। जब ये स्टोर वाटर हमने देखा तो इस स्टोर वाटर में ना हमें कुछ कुछ ना माइक्रोमोलिक्यूल्स मिले, माइक्रोमोलिक्यूल्स। अब वो माइक्रोमोलिक्यूल्स क्या थे? वो थे लिपिड। लिपिड माइक्रोमोलिक्यूल्स होता है, याद रखना, ये फैट, फैट बोलेंगे, फैट, इसमें लिपिड नहीं मिला था, फैट मिला था। कार्बोहाइड्रेट, कार्ब्स मिले यहाँ पर हमें, ठीक है, शुगर्स, कार्बो कार्बोहाइड्रेट मतलब शुगर, ठीक है, और हमें अमोनिया मिल गया, ठीक है, यानी अमीनो एसिड जो है हमें ये मिल गए। तो ये सब चीज़ें मिली। अब ये एक्चुअली में लाइफ फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, तो इससे हमने डिस्कस किया और लगाया कि भाई इसमें जो है ये सब चीज़ें होती हैं। और जो इसमें मिले हमें एक्सपेरिमेंट में, उसमें <clears throat> एस्पार्टिक एसिड, वेलिन और आर्जिनाइन भी थे, ठीक है, ग्लूटामिक एसिड नहीं था, ग्लूटामिक एसिड नहीं था, ठीक है। तो ये सब थे। आप लोग ना बोलने से लिख लिया करो, थोड़ा इसमें अच्छे से लिखा नहीं जाता है, तो जैसे मैं बोल रही हूँ उसके अकॉर्डिंग आप लिख लिया करो। तो इन्होंने दिखाया कि भाई ये केमिकल Evolution था, केमिकल जो चेंजेस हुए उस समय पे अर्थ में, जो आज नहीं है उस समय की कंडीशन में, उससे कुछ ऐसा गड़बड़ हुआ कि भाई ये जो, जो नॉन, ये जो इनऑर्गेनिक मटेरियल था उससे ऑर्गेनिक मटेरियल बन गए, फिर उससे स्मॉल बने, उससे फिर मैक्रो बने, फिर पूरा सेल बन गया। तो इस तरह से इन्होंने कहा कि भाई ऐसे जो है अर्थ जो है, अर्थ पे जो है लाइफ फॉर्म जो है वो आ गई, अर्थ पे लाइफ फॉर्म आ गई। और उन्होंने बोला कब आई अर्थ पे लाइफ फॉर्म, तो उन्होंने बोला अभी two thousand million years ago life originate हो गई, सेलुलर बन गए। और इस प्रोसेस को जो उन्होंने बोला, ये वर्जन जो था ये बायोजेनेसिस का वर्जन था। बायोजेनेसिस क्या बोलती है कि लाइफ लाइफ से आई है, ठीक है, लाइफ लाइफ से आई है, लेकिन वो ये नहीं बताती कि लाइफ कहाँ से आई थी। तो इसने मिलर ने ये प्रूफ, ओपरिन हैल्डेन ने पहले बताया और मिलर ने प्रूफ किया कि पहले केमिकल Evolution हुआ, फिर उसके बाद बायोजेनेसिस हुई, ठीक है। तो ये सारा क्लियर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं। और जो फर्स्ट सेल्स थे ना, वो मैं आपको बता दूं कि वो थे कोकरवेट्स, और सेल नहीं बोल सकते इनको हम, हम इन्हें बोल सकते हैं कुछ लिविंग जैसा, कोकरवेट्स, कोकरवेट्स और माइक्रोस्फेयर। ये लिविंग जैसा तो था, यानी कि इनके अंदर लिविंग मटेरियल, लिविंग एनवायरनमेंट तो प्रेजेंट था, लेकिन इनकी ड्रॉबैक क्या थी कि रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते थे, रिप्रोडक्शन पावर नहीं थी इनके अंदर, ठीक है। तो लिविंग जैसा तो था कि अंदर देखा जाए तो लिविंग एनवायरनमेंट है, ये कुछ कुछ लिविंग जैसे लग रहे थे, ठीक है, लेकिन इन ये रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते थे, तो इन्हें पूरी तरह से लिविंग नहीं कहा गया। जो सेल ओरिजिनेट हुए सबसे पहले वो प्रोकार्योट्स थे, ठीक है। अब Evolution कैसे हुआ, इसकी थ्योरी है। देखो एक थ्योरी तो है इसकी रिलीजियस थ्योरी।
अब वो तो हम सभी मानते हैं कि भाई भगवान थे, भगवान जी थे, उन्होंने क्या किया, तथास्तु करके कहते ना हिंदू धर्म में बोला था कि ब्रह्मा जी थे, उन्होंने बना दिया, उन्होंने अर्थ बना दी, ये बना दिया। और ऐसे ही क्रिश्चियनिटी में भी ये बोला है कि छः दिन में लाइफ फॉर्म हो गई, एक दिन में सूरज चाँद बनाए, दूसरे दिन में पानी बनाया, समुद्र बनाया, फिर पक्षी बनाया, फिर इंसान बना दिया। तो ये तो थी जो थ्योरी थी, ये थ्योरी धर्म से रिलेटेड है, रिलीजन से रिलेटेड है, लेकिन जो साइंस है वो इसको सबूत नहीं मिले कोई भी, तो उसको डिसगार्ड करता है। वो कहता है ऐसी कोई थ्योरीज नहीं है, ये रिलीजियस की बातें हैं, रिलीजियस है, ये साइंटिफिक नहीं है, उन्होंने ये बोला। तो उसको प्रूफ करने के लिए भाई कि कैसे Evolution हुआ, फिर कैसे हम करें, तो जो चार्ल्स डार्विन थे वो अपने जहाज़ पे निकल गए, पानी के जहाज़ पे, जिसका नाम था एच एम एस बीगल, और चले गए मालापेगस आइसलैंड पे। वहाँ उन्होंने देखा कि फिंचेज हैं, फिंचेज मतलब एक चिड़िया होती है ब्राउन कलर की। उन्होंने देखा कि सबकी जो चोंच है ना वो अलग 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 है। वो हम आगे भी पढ़ेंगे इसको, रेडिएटिव रेडिएटिंग एडेप्टिव radiation में पढ़ेंगे हम इसको, लेकिन अभी अभी मैं आपको ये स्टोरी बताती हूँ कि ये कैसे निकल के आई थ्योरीज। तो ये चले गए, उन्होंने देखा कि भाई यहाँ पर तो चिड़िया है, लेकिन उनकी जो चोंच है, कि जो बीक है, that is different different life styles की है। तो उन्होंने कहा जो ये अराइज कहाँ से हुई, एक्चुअली में एक सीड खाने वाली चिड़िया थी, ठीक है, फिंचेस बोलते हैं इनको, बाद में इन्हें डार्विन फिंचेस भी बोला गया। सीड खाने वाली जो चिड़िया थी वो उसको ऐसा एनवायरनमेंट नहीं मिला, तो एक तो ये इंसेक्ट खाने लगी, इसी की इसी का इंसेक्ट खाने लगी, और एक वेजिटेरियन बन गई जो छोटी मोटी वेजिटेशन खाने लगी। तो इनकी बीक में ना चेंजेस आ गए। तो इन्होंने कहा कि भाई कुछ तो ऐसा चेंजेस हुआ इसकी लाइफ फॉर्म में, ये ऐसे के ऐसी तो नहीं बनी थी, इस तरह की बीक वाली नहीं बनी थी, क्योंकि उसे ऐसी कंडीशन मिली, ऐसा एनवायरनमेंट मिला, इससे उसकी बीक जो है चेंज हो गई। यानी कि हम भी ऐसे नहीं थे, हम भी पहले कुछ चेंजेस थे, हमारे अंदर चेंज आए होंगे तब हम ऐसे बने होंगे। तो उन्होंने कहा कि भाई देखो Evolution का ऐसा फंडा नहीं है कि हम जैसे थे वैसे ही बने, Evolution में कुछ ना कुछ चेंजेस तो आए हैं। तो उन्होंने कहा कि लाइफ कैसे बनी है, इसके लिए थ्योरीज दी गई, डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज आ गई कि भाई लाइफ ऐसे बनी है, लाइफ वैसे बनी है, ठीक है। इसके लिए थ्योरीज आ गई। डार्विन ने अपना, जो डार्विन थे वो एल्फ्रेड वेलेस जो थे नेचुरलिस्ट, उनके काम से बड़ा प्रभावित थे, और उनके ही काम पर उन्होंने जो है माला, वो जो मैंने आर्ची पोलियन बोला था ना, वो उस पर आए थे। तो एक मिनट, ठीक है। तो Evolution की डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज आई। ए बायोजेनेसिस आई। ए बायोजेनेसिस में क्या कहा कि भाई मड है, कीचड़ है, और इसमें अपने आप कीड़े हो जाते हैं, यानी कि जो नॉन ऑर्गेनिक मैटर है वो ऑर्गेनिक मैटर बना देता है। इसको खारिज कर दिया गया <clears throat> सिरे से कि भाई ऐसा कैसे हो जाता है। आ, ऐसे कैसे हो जाता है? एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें इसको अंदर बिल्कुल एयर टाइट किया गया। एयर टाइट करके एयर टाइट करके इसमें देखा गया कि भाई होते हैं नहीं या नहीं होते, तो एक्चुअली में नहीं होते हैं। तो उन्होंने कहा भाई ऐसा नहीं है, बायोजेनेसिस वाले थे, उन्होंने कहा था लाइफ जो है प्री एग्जिस्टेड लाइफ से आई है। कुछ जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कहा कि भाई स्पोर की फॉर्म में आई है बाहर से लाइफ। स्पोर की फॉर्म में मतलब ऐसे बोल सकते हैं कि आ, मतलब बाहर जो है पेनिस्पर्मिया बोलते हैं उसको, पेनिस्पर्मिया यानी कि जो है आ, बाहर लाइफ है, मतलब बाहर बाहर इन द सेंस कि एलियन होते हैं। उनका कहना है कि एलियन होते हैं और कहीं स्पेयर से जैसे मेट्रोइड वगैरह आते हैं उनसे लाइफ आ गई और वो बन गई। तो ये इनकी पेनिस्पर्मिया थ्योरी थी कि भाई ऐसे बन गई लाइफ। तो ये बेसिकली इसमें इतना एक्सप्लेन करके नहीं दी हुई है, लेकिन मैंने आपको जस्ट आइडिया दे दिया कि भाई इस तरह से इन्होंने थ्योरीज दी कि वो ये है। और ये दिमाग में कैसे आया, क्योंकि डार्विन ने ये बताया कि भाई जो फिंचेज हैं वो इवोल्यूट हुई हैं, तो हम भी कहीं ना कहीं से जो है इवोल्यूट हुए हैं। और हमारे जो फैक्टर है जो कि हमें सर्वाइव कराते हैं बेटर कंडीशन में, वो क्लाइमेट फैक्टर हो सकते हैं, फूड हो सकता है, फिजिकल फैक्टर हो सकते हैं, तो ये सारे नंबर ऑफ फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है। और उससे क्या है कि चेंजेस आ सकता है। तो देखो जो geological time स्केल था उसमें इपोक, पीरियड्स और एरास में बटा हुआ है, है geological time scales को। इसमें वो भी एक्सप्लेन करके नहीं दिया हुआ है, बस इसमें तीन एरा दिए हुए हैं, अभी हम उन्हें आगे पढ़ेंगे। तो एरा दिए हुए हैं इसमें, ये इपोक्स और पीरियड्स वाला सिस्टम इसमें नहीं बताया गया है। तो पहले हम एनसीईआरटी कर रहे हैं तो पहले हम इसी को करेंगे, फिर हम डीप में जाएंगे। तो हिस्ट्री ऑफ अर्थ में मेनली की हिस्ट्री कैसे, तो इपोक, पीरियड्स और एरा में उसको बांटा गया है कि कैसे उसको हुआ हुआ है। तो एविडेंसेस क्या मिले, तो डिफरेंट डिफरेंट एविडेंसेस मिले। कैसे मिले, जैसे होमोलोगस ऑर्गन है हमारे, सिमिलरिटीज मिलती हैं। देखो यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये नीचे से देखेंगे हम, ये स्टेगोसोरस है और ये ब्रैंकियोसोरस है, इन दोनों की मिसिंग लिंक जो है आर्चियोप्टेरस है, ठीक है। इनसे ही क्रोकोडाइल बने और आ, बाद में जो ये दिखा देती हूँ मैं आपको एक बार, ये इसके बाद यहाँ से टेरानोडोन बने और इसी से जाके ट्राइनोसोर्स बने और इससे जाकर ट्राई ट्राइसेरोटॉप्स बने। तो यानी कि इस तरह से जो है evolution हुआ कि पहले ही ट्राइनोसोरस नहीं आ गए, ट्राइनोसोरस क्या ब्रैंकियोसोरस के बाद ऐसे आए। तो और इन दोनों से स्टेगोसोरस और ब्रैंकियोसोरस से आर्चियोप्टेरस बने। और ये आर्चियोप्टेरस में क्या था, ये एक्चुअली में क्या था, डायनासोर एक्चुअली में क्या थे, कौन से उससे करते हैं, रेप्टाइल्स थे एक्चुअली में। लेकिन देखो आप लोगों को दिख रहा होगा कि इसमें एव्स लाइक करेक्टर है, एव्स लाइक करेक्टर हैं। तो एक्चुअली में जो ये एव्स हैं उनको ग्लोरीफाइड ग्लोरीफाइड वो भी बोला जाता है, आ, क्या मैंने बोला है अभी आपको, भूल गई इतनी देर में, चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट करते हैं। <coughs> ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स भी बोला जाता है इनको, ठीक है। और एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बोला था, उसका नाम मुझे बताना चैट बॉक्स में लिख करके कि कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने बोला था कि ये जो है ग्लोरीफाइड, ग्लोरीफाइड लिजर्ड होते हैं, ग्लोरीफाइड ये जो है एव्स जो है, एव्स मतलब birds, birds are the glorified lizard, ठीक है, रेप्टाइल्स, ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स। तो देखो अब क्या क्या बने, अब देखो ये डाइवर्जेंट Evolution हमें दिखाई दिया। डाइवर्जेंट Evolution क्या होता है, देखो एक टर्म दी हुई है यहाँ पे होमोलोगस ऑर्गन। तो पहले इसको अच्छे से समझते हैं कि होमोलोगस ऑर्गन क्या होते हैं और ये डाइवर्जेंट Evolution क्यों बोलते हैं इसको। देखो जितने भी मैमल्स हैं, और मैमल्स को भी छोड़ो, वर्टिब्रेट्स पे आ जाओ, जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं, वर्टिब्रेटा पढ़ा है ना हमने क्लास इलेवंथ में, वर्टिब्रेटा जितने भी हैं उनमें जो करेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो ना सब में सेम करेक्टर प्रेजेंट होते हैं और सबकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है ना वो सेम होता है। जैसे कि मान लो जो फिश है, फिश भी क्यों मानो, डॉल्फिन मान लो, डॉल्फिन है, ठीक है, इसके जो फ्लैपर्स होते हैं, मैमल्स की बात कर रहे हैं हम इसके, इसके जो फ्लैपर्स होते हैं उसमें radius ulna, radius humerus ulna, ठीक है, कार्पस, मेटाकार्पस और फेलेंजिस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और ये इस तरह से फ्लैपर होता है, ठीक है। अब जो बैट्स होता है, ठीक है, बैट्स में भी क्या होता है, ये radius, radius ulna, metacarpus, carpus, metacarpus और फेलेंजिस, ठीक है। ह्यूमन हैंड में भी, ह्यूमन हैंड में भी बिल्कुल ऐसे प्रेजेंट होते हैं, बैट में प्रेजेंट है, ह्यूमन हैंड में, हॉर्स के जो फोर लिम्स होते हैं, आगे के लिम्स होते हैं, उनमें भी सेम प्रेजेंट होने हैं, यानी कि इनका इंटरनल स्ट्रक्चर तो सेम है, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, देखो एक ही ओरिजिन से अराइज हुए हैं सारे मैमल, ठीक है, लेकिन इनके काम जो है वो क्या है, अलग अलग है, यानी ओरिजिन सेम है लेकिन ये क्या है, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में जाते हैं, यानी कि क्या है, दूर होते जा रहे हैं, तो इसलिए इनको क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंट Evolution. तो होमोलोगस ऑर्गन जो है वो डाइवर्जेंट Evolution शो करते हैं, जैसे बोगलबनिया और कुकरबिटा ये भी रिप्रेजेंट करते हैं। बोलनविलिया का जो थोर्न होता है, ठीक है, वो एक्सियल होता है और जो वो होता है मॉडिफाई स्टैम होता है, ठीक है, और ऐसे ही कुकरबिटा का जो टेंड्रिल होता है वो भी एक्सियल से अराइज होता है, ठीक है, तो ये दोनों होमोलोगस ऑर्गन होते हैं। अब देखो आगे हम करते हैं, ये तो हो गए जिनका इंटरनल स्ट्रक्चर सेम था लेकिन वो फंक्शन डिफरेंट कर रहे हैं, वही होमोलोगस ऑर्गन होते हैं। अब देखो जो विंग्स ऑफ बटरफ्लाई हैं और बर्ड्स हैं, इनका इंटरनल स्ट्रक्चर सेम नहीं होता, यानी कि ये देखो आपने जो बटरफ्लाई होती है वो इंसेक्टा होती है, इंसेक्टा होती है, और बर्ड्स क्या होते हैं, एव्स होते हैं, ठीक है। ये इंसेक्टा से आया, आर्थ्रोपोड से, ये एव्स से आया, ठीक है, लेकिन दोनों किसका काम कर रहे हैं, दोनों फ्लाई का काम कर रहे हैं, यानी कि और भी और भी चीज़ें हम ले लेते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं हम। तो ये यहाँ आ गए, ये सारे क्या करें, बैट्स ले लिया हमने, बैट्स बैट्स भी फ्लाइंग का काम कर रहे हैं, लेकिन बैट्स तो मैमल होते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट से आके भाई ये इंसेक्ट्स आ गए, इंसेक्ट्स आ गए, ठीक है, ये बटरफ्लाई, बटरफ्लाई तो इंसेक्ट्स नहीं आ जाएगा, ये बर्ड्स आ गए, ये बैट्स आ गए, ठीक है। तो ये सारे आकर के क्या है, एक पॉइंट पे मिल जा रहे हैं दूर दूर से आकर के, तो इसको बोलते हैं कन्वर्जेंट Evolution, कन्वर्जेंट Evolution. और इस टाइप के ऑर्गन को बोलते हैं एनालोगस ऑर्गन, जिनके इंटरनल स्ट्रक्चर तो डिफरेंट है लेकिन काम वो सेम कर रहे हैं, ठीक है। और इसमें ये कुकरबिटा और बोगनवेलिया दिया हुआ था, देखो यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये जो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये इनके हैंड एग्जाम्पल दिखाया हुआ है कि ये जो हैंड ये वो दिखाया हुआ है, क्या बोलते हैं, हॉर्स की फोर लिम्ब, ये हैंड दिखाया हुआ है, मैं हॉर्स की फोर लिम्ब दिखाई हुई है, ये फ्लिपर्स दिखाए हुए हैं वेल के, और ये बैट के दिखाया हुआ था। देखो इनका इंटरनल स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, ये वाली बोन सेम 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 है, तो इनका इंटरनल स्ट्रक्चर सेम है लेकिन ये डिफरेंट फंक्शन कर रहे हैं, होमोलोगस ऑर्गन है, डाइवर्जेंट Evolution है, ठीक है, जिनके फंक्शन जो है सेम है लेकिन इंटरनल स्ट्रक्चर डिफरेंट है, that are the, that are the analogous organ, और वो कन्वर्जेंट Evolution करते हैं। तो डाइवर्जेंट Evolution, कन्वर्जेंट Evolution क्लियर हो गया। अब हम पढ़ते हैं आगे। देखो ये तो हो गया एक फैक्टर कि किस तरह से Evolution हुई है, दो तरह से बताया कि कन्वर्जेंट भी हुई है और डाइवर्जेंट भी हुई है। अब नेचुरल सिलेक्शन भी होता है, नेचर भी सेलेक्ट करता है। कैसे करता है नेचर सेलेक्ट? भाई ये स्टोरी है इंग्लैंड की एटीन फिफ्टीज़ की, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन थी नहीं, ठीक है, इंडस्ट्रियलाइज थी नहीं तो इसमें मोथ थे, एक मोथ तो था भाई वाइट कलर का, ठीक है। अब ये पिक्चर ऐसी बना रही हूँ मैं, पिक्चर आप आ, पिक्चर में मत जाइएगा, ये लो अच्छी सी बना दी। ये मोथ हो गया, ये वाइट कलर का मोथ है, और एक जो मोथ था वो था डार्क विंग्ड, ठीक है, मेलेनाइज मोथ था ये, मेलेनाइज को अभी रेड कलर है तो रेड कलर, ये मेलेनाइज में मोथ है, ये है वाइट कलर का मोथ। तो उस समय पे क्या था, जब पोल्यूशन नहीं था तो जो ट्री की बार्क जो थी उस पर लाइकन उगती थी, और आपको ये पता होना चाहिए कि lichen is the good indicator of pollution. Pollution वाली जगह पे नहीं उगता लाइकन, जहाँ पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट होता है वहीं उगता है लाइकन। लाइकन क्या है? लाइकन क्या है? एल्गे और फंजाई का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो ये वाइट कलर का होता है लाइकन। तो जब ये वाइट मोथ इस पे बैठता था तो ये क्या करते थे, आपस में मिल जाते थे, मतलब सेम कलर हो जाता था, तो जो प्रेडेटर था उसको पहचान नहीं पाता था, और प्रेडेटर क्या क्या है, ये जो कलर वाला जो मेलानिन वाला था उसको खा जाता था। तो इससे क्या होता था कि ऑटोमेटिकली इसकी जो संख्या थी वो कम होती जा रही थी और इसकी जो थी वो ज़्यादा थी। लेकिन अचानक से क्या हुआ, इनकी लाइफ में ड्रास्टिक चेंज आया और इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गई 1920 में। उससे क्या हुआ, जो पेड़ हुए वो काले पड़ने लगे क्योंकि भाई पोल्यूशन फैलने लगा, अब लाइकन तो उगेगा नहीं, तो बार्क कैसी होती है, ब्राउन कलर की होती है। तो वाइट कलर वाला जो मोथ इस पे आके बैठता था वो बिल्कुल सही से दिखता था कि भाई ये वाइट कलर का बैठा हुआ है ब्राउन कलर पे, तो प्रेडेटर उसको ईट करने लगा। तो ऑटोमेटिकली जो मेलानिन वाला था वो बच जाता था क्योंकि बात भी ऐसी थी, तो उसकी पॉपुलेशन किसकी, वाइट विंग्ड वाले की पॉपुलेशन कम होती गई। ऐसा नहीं हुआ कि पूरी तरह से इरेडिकेट हो गए, पूरा तो एकदम से नहीं चटका कर गए वो प्रेडिटर, लेकिन उनकी पॉपुलेशन कम हो गई। तो इस तरह से नेचर भी जो है वो भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है किसी भी पॉपुलेशन को कम या ज़्यादा करने की। तो नेचुरल सिलेक्शन भी होता है, नेचर भी सिलेक्शन करता है, ठीक है। बेशक इसमें इंडस्ट्रियल ह्यूमन का जो था हाथ था, लेकिन नेचर ने इसको सेलेक्ट किया ना। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि जो ये वाइट मोथ है और ये विंग्ड मोथ है, तो यहाँ पे आपको इजीली विजिबल हो रहा है कि भाई वाइट मोथ तो छुप गया ये कलर के हिसाब से और ये एकदम दिखने लगा। लेकिन जब यही कलर चेंज हो गया तो वाइट मोथ बिल्कुल क्लियरली दिख रहा है। तो ये हो गया शिकार प्रेडिटर का। तो इस तरह से जो है इनमें नेचुरल सिलेक्शन मतलब नेचुरल का बहुत बड़ा हाथ है कि वो किस तरह से किसकी पॉपुलेशन को जो है वो आगे करेंगे। तो इसके इसके बहुत सारे फैक्टर होते हैं, ये नहीं कि नेचर ही इसका फैक्टर है, हर्बिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, ड्रग एकदम से, ठीक है, ये सब है। अब हम पढ़ेंगे एडेप्टिव radiation. एडेप्टिव radiation पढ़ने से पहले वापस याद करो, अभी मैंने बताया था कि जो डार्विन थे अपने जहाज पर बैठकर, शिप पर बैठकर, एच एम वीगल से बैठकर चले गए मालापिगियन आइलैंड में चले गए। वहाँ उन्होंने देखा फिंचेज को, ठीक है, फिंचेज की उन्होंने चोच अलग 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 देखी, जो बताया था ना। अब यही है एडेप्टिव radiation. इसमें क्या कह रहे हैं, देखो डार्विन फिंचेस ने बोला, आ, उन्होंने बोला, उन्होंने कि जो आ, कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो अडेप्ट हो जाता है, गैलापागोस आइलैंड पे चले गए वो, तो अडेप्ट हो जाता है एज पर their environment. जो सीड ईटिंग फीचर था किसी उसका फिंचेज का, वो ऑल्टर कर गया और उसमें इंटेक्स इंसेक्टिवोरस और वेजिटेरियन फीचर आ गया। उसकी वजह से जो उसकी चोंच थी, जो उसकी बीक थी, वो चेंज हो गई, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है फिंचेज का। तो इस प्रोसेस को, the process of evolution of different species in a geographical area starting from a point and literally radiating to the other area of geography is called as the adaptive radiation. एक पॉइंट से स्टार्ट हुई लेकिन पूरे जियोग्राफिकल एरिया में जो है वो फैल गई डिफरेंट डिफरेंट अडेप्टिव फीचर्स के साथ, that is called as the adaptive radiation. ये इसका एक एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल है इसका मार्सुपियल, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में होते हैं ना सब पाउच वाले ऑर्गन ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। तो देखो ये दिखने देखने को मिलेगा आपको एडेप्टिव radiation. इसमें क्या है, इसमें देखो एक पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट है, उससे डिफरेंट डिफरेंट देखो टैस्मियन, जो तास्मियन वोल्फ है वो भी पाउच उसने डेवलप कर लिया, टाइगर कैट ने पाउच डेवलप कर लिया, मार्सुपियल बन गए, बैंडेड एंटीटर है ये, ठीक है, इसको तुम्बाड भी बोलते हैं, समथिंग एल्स। मार्सुपियल रेट है ये, ये वुम्बाट है, कैंगेरू आपको देखने को मिल रहा है, ये बैंडिकूट है, ये कोयला, मार्सुपियल मोल और ये सुगर ग्लाइडर, ये सारे जो हैं ये मार्सुपियल बन गए, ठीक है। तो इसको ही बोलेंगे कि एक पॉइंट से स्टार्ट हुए और सारे ज्योग्राफिकल एरिया में, मतलब ये पूरे ऑस्ट्रेलिया में फैल गए और ये क्या बन गए, ये एक तरह से इन्होंने अपनी पूरी ज्योग्राफिकल एरिया को घेर लिया इसको that is called as the adaptive radiation तो दो एग्जाम्पल आपकी बुक में दिए हुए हैं मार्सुपियल का और डार्विन फिंचेस का एग्जाम्पल दिया हुआ है अडेप्टिव radiation का। ठीक है, अब यहाँ से देखो एक बड़ी अच्छी सी पिक्चर दी हुई है इसमें। इनके साथ साथ ना प्लेसेंटल मैमल तो भी अराइज हुए, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियलियन तो हुए हुए साथ में देखो ये सिंपल मोल है, ये मार्सुपियल मोल है, ये सिंपल एंट ईटर है, ये नुम्बेट एंट ईटर है मार्सुपियल जिसे बोलते हैं, ये माउस है, ये मार्सुपियल माउस है, ये लेमुर है, ये स्पॉटेड कसकस है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो, ये फ्लाइंग स्क्विरल है, ये फ्लाइंग फेलेंजर है, ये बोम्बा बोम बोब कैट है सॉरी, और ये टेस्मियन टाइगर वोल्फ है, और ये वोल्फ है, और ये टेस्मियन टाइगर वो है वोल्फ है। तो ये बता रही है कि कन्वर्जेंट Evolution बता रही है। कन्वर्जेंट Evolution क्यों बता रही है? क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट से आए और एक पॉइंट पे बन के मार्सुपियल बन गए, मतलब एक जैसा कैरेक्टर हो गया ना इनका। हम कन्वर्जेंट में यही तो पढ़ रहे थे कि डिफरेंट डिफरेंट शाखा से आएंगे लेकिन कैरेक्टर एक जैसा शो करेंगे फ्लाइंग वाले बर्ड में। तो ये एक तरह से एक कन्वर्जेंट Evolution का भी एक एग्जाम्पल है। एडेप्टिव radiation का तो है ही है, कन्वर्जेंट का भी है। अब डिफरेंट कुछ और भी फीचर हैं, जैसे कि बायोलॉजिकल Evolution हो गई। तो डार्विन ने थ्योरी दी कि भाई ठीक है, लेकिन डार्विन से पहले भी ना एक साइंटिस्ट आए थे। <coughs> डार्विन से पहले एक साइंटिस्ट आए थे लेमार्क, बड़ी बेकार सी थ्योरी दी थी उन्होंने। उन्होंने कहा था <clears throat> कि जो कैरेक्टर्स होते हैं, सोमेटिक कैरेक्टर्स जो होते हैं वो इनहेरिटेबल होते हैं, यानी कि जो सोमेटिक कैरेक्टर हैं वो भी नेक्स्ट जनरेशन में चले जाते हैं। उन्होंने एक एग्जाम्पल लिया, एग्जाम्पल तो सही था लेकिन उनकी थ्योरी गलत थी। एग्जाम्पल उन्होंने ये लिया कि जो जिराफ होता है, ठीक है, पहले उसकी जो नेक थी वो छोटी थी, फिर उसने क्या किया, जो प्लांट्स हैं वो ईट करने शुरू करे और प्लांट्स की जो पत्तियां नीचे से ख़त्म होती चली गई तो उसे ऊंची पत्तियां खाने के लिए अपनी गर्दन लंबी करनी पड़ी, तो उसकी गर्दन लंबी हो गई। फिर धीरे धीरे ये कैरेक्टर जो है उसकी जनरेशन आफ्टर जनरेशन ट्रांसफर होता चला गया और इस तरह से जो उसकी आगे की फोर लिम्स बड़ी हो गई और गर्दन उसकी लंबी हो गई। तो उसने बोला था कि भाई इनहेरिटेबल होते हैं ये जो सोमेटिक कैरेक्टर्स होते हैं, लेकिन उसकी थ्योरी बिल्कुल ही गलत सिद्ध हो गई। वीजमैन ने क्या कहा, पच्चीस जनरेशन पच्चीस या चौबीस जनरेशन तक चूहे की पूंछ काटी और देखा तो उसके प्रोजेनी में चूहे की पूंछ दोबारा उगी नहीं। तो उसने कहा भाई ये तो बकवास थ्योरी है, गलत थ्योरी है, ऐसा कुछ नहीं होता। इवन इंडियन वुमेन्स जो होती हैं वो अपने ईयर्स और नोज पियर्ड कराती हैं, नहीं होता। और कुछ एक होती है ना जनजाति होती हैं, वो अपनी गर्दन लंबी करने के लिए गले में रिंग्स पहनती हैं, तो वो वो जो वो है रिंग्स पहनने के बावजूद भी जो उनकी नेक्स्ट जनरेशन होती है उनकी गर्दन भी लंबी नहीं होती, उनकी छोटी होती है, वो तो कर दे कर लेती हैं अपनी रिंग पहन पहन के अपनी गर्दन बचपन से पहनती हैं रिंग तो लंबी कर लेती हैं। चाइनीज़ जो होती हैं वो छोटे बूट पहनते थे पहले तो उनके पैर छोटे हो जाते थे, तो वो नेक्स्ट जनरेशन में नहीं जाते थे। तो ऐसा कुछ नहीं है, उन्होंने कहा ये खारिज कर दी। फिर डार्विन की थ्योरी आई, डार्विन ने एक अच्छी सी थ्योरी दी, उन्होंने कहा कि नहीं भाई Evolution ऐसा नहीं होता।
Evolution की ये सब थ्योरी दी उन्होंने। तो उन्होंने बोला कि ये जो फैक्टर हैं, ये जो है इस पे ये सारे फैक्टर जो हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म की Evolution पे वर्क करते हैं। और जो मोस्टली जो <clears throat> टू की कंसेप्ट हैं डार्विन डार्विज्म डार्विन की थ्योरी ऑफ Evolution के, एक है ब्रांचिंग डिसेंडेंट और एक है नेचुरल सिलेक्शन। नेचुरल सिलेक्शन तो मैंने अभी बताया कि नेचर ने कैसे सेलेक्ट किया, वो विंग वाला बताया था ना, वाइट विंग्ड मोथ और मेलेनिन मेलेनाइज्ड मोथ वाला, ठीक है। अब ब्रांचिंग डिसेंडेंट कैसे कहते हैं कि भाई एक से बहुत सारी ब्रांच निकल गई, बताया था ना डाइवर्जेंट Evolution, तो उस तरह से मतलब इसने बोला कि ये बेसिस हैं इसके, ठीक है। और लेमार्किज्म तो मैंने बता ही दिया कि जिराफ वाला एग्जाम्पल दिया था लेमार्क ने, वीजमैन ने इसको बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया कि बकवास थ्योरी, चूहे की पूंछ काट करना, बता दिया कि भाई जिराफ, जिराफ की गर्दन कैसे लंबी करा दी तुमने, पूछ तो हुई उगी नहीं उसके, पूछ तो मतलब बिना पूछ का तो चूहा होगा ही नहीं, हमने काट दी बार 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 पूछ, तब भी नहीं होगा। चलो अब ये क्या था, जो वर्क ऑफ थॉमस मेल्थस था, बस ये याद रख लो, पॉपुलेशन वाले चैप्टर में करेंगे, ऑन पॉपुलेशन, वो डार्विन के वर्क से जो है वो इन्फ्लुएंस था। और नेचुरल सिलेक्शन जो थ्योरी थी वो डार्विन की थ्योरी थी। उन्होंने बताया कि भाई नेचर सेलेक्ट करता, सेलेक्ट करता है, लेकिन सिर्फ नेचुरल सिलेक्शन ही एक, मतलब ये फैक्टर नहीं होता कि बस नेचर ने सेलेक्ट कर दिया हो गया काम। इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर हैं जो वर्क करते हैं, अडेप्टेशन भी करता है। मैकेनिज्म ऑफ Evolution कैसे, तो मैकेनिज्म ऑफ Evolution हम करते हैं। देखो एक्चुअली में क्या होता है, <clears throat> Hugo de Vries एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने म्यूटेशन के बारे में बताया था, इनकी थ्योरी से ही शुरू करते हैं। इन्होंने दी थी म्यूटेशन थ्योरी और इन्होंने करा था इवनिंग प्राइमरोज पे काम। इसका साइंटिफिक नेम होता है ओइनोथेरा, ओइनोथेरा, एक मिनट, ओइनोथेरा लमार्कानिया, इसका साइंटिफिक नेम होता है, ठीक है। इवनिंग प्राइमरोज है, इस पर इन्होंने काम किया। <clears throat> इन्होंने काम किया और देखा कि इसमें म्यूटेशन हो रही है, तो उन्होंने कहा कि भाई माइनर म्यूटेशन होती हैं तो वो हेरिटेबल होती हैं, वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में चली जाती हैं, लेकिन वो जेनेटिक कैरेक्टर्स में होनी चाहिए, वो सोमेटिक कैरेक्टर में, जेनेटिक कैरेक्टर में अगर हो गई म्यूटेशन तो वो एक जनरेशन दूसरी जनरेशन में चली जाती है। और मान लो कि अगर एक माइनर वेरिएशन आया और ये वो वेरिएशन इतना तकड़ा हुआ कि उससे नई स्पीसीज बन गई, एक स्पीसीज से मतलब वो वेरिएशन इतना मजबूत था, इतना स्ट्रॉन्ग था कि एक स्पीसीज से दूसरी स्पीसीज बन गई तुरंत ही। और ये जो सडन म्यूटेशन हुआ, एकदम से म्यूटेशन हुआ, सडन म्यूटेशन हुआ और उससे नई स्पीसीज बन गई, इसको बोलते हैं सोल्टेशन। क्योंकि अभी तक डार्विन जो बोल रहा था वो कह रहा था भाई ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे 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 चेंज होता है, एक जनरेशन में चेंज हुआ, फिर थोड़ा सा दूसरी जनरेशन में हुआ, फिर थोड़ा सा तीसरी जनरेशन में चेंज हुआ, इस तरह से चेंज हुआ। लेकिन ह्यूगो डी व्राइस ने कहा नहीं भाई, मैं मानता हूँ आपकी बात को कि धीरे धीरे भी चेंज होता है, लेकिन एकदम भी हो सकता है चेंज अगर सडन म्यूटेशन हो जाए तो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या थी कि जो हुगो डी व्राइज ने बोला, उन्होंने बोला कि जो म्यूटेशंस होते हैं रैंडम होते हैं, कभी भी हो जाते हैं और डायरेक्शन लेस हैं, मतलब कोई किसी डायरेक्शन में नहीं होते। लेकिन डार्विन ने क्या बोला था कि जो वेरिएशंस हैं वो स्मॉल होते हैं, बताया ना, थोड़े धीरे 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 छोटे छोटे होते हैं और डायरेक्शनल एक ही डायरेक्शन में जाते हैं कि भाई अभी थोड़ा सा चेंज आया फिर थोड़ा सा एक डायरेक्शन में चलते हैं। लेकिन ह्यूगो डी व्राइज ने कहा कि रैंडम है, अचानक से आ जाएंगे और कोई डायरेक्शन नहीं होती उनकी, कभी भी स्पीसीज बना दें वो तो। तो ये इनमें थोड़ा सा चेंज था, ये ध्यान रखना कि इसके वेरिएशन कैसे थे हुगो डी व्राइज के, रैंडम डायरेक्शनलेस, लेकिन वहीं पर लेमार्क के वेरिएशन कैसे थे, स्मॉल और डायरेक्शन थी उनकी, ठीक है, इन्हें प्रॉपर डायरेक्शन थे। चलो अब ये बात हो गई लेमार्किज्म की, बात हो गई डार्विनिज्म की, बात हो गई अभी जो साइंटिस्ट थे ना म्यूटेशन वाले। अब हम करेंगे Hardy-Weinberg Principal, वीजमैन की बात थी। Hardy-Weinberg Principal में हम करेंगे, Hardy-Weinberg Principal में इन्होंने कहा कि भाई देखो दो एलील्स होती हैं, किसी भी चीज़ की एलील जो होती है, एलील फ्रिक्वेंसी जो होती है उस पर डिपेंड करता है कि पॉपुलेशन स्टेबल रहेगी या नहीं रहेगी, ठीक है। और वो कैसे होती है, तो एलील के बारे में तो हम पहले भी बात कर चुके हैं, मेंडल ने बात करी एलील के बारे में, तो इन्होंने ना बड़ी सिंपल सी मैथमेटिक्स की इक्वेशन दे दी। आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा एट्थ क्लास में, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है, ये होता है। ये हमने ना मेंडलिज्म में भी पढ़ा था। मेंडलिज्म में हमने कैसे पढ़ा था कि T into T, T into T को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाता है, टी टी यानी कि टी का स्क्वायर, ठीक है, पढ़ा था ना तुम हमने, टी टी बन जाता है, टी टी बन जाता है और टी टी बन जाता है। तो जो रेशो आता है वो आता है one is to two is to one, यानी कि वही टू ए बी वाला फॉर्मूला लग रहा था मोस्टली। वीन Hardy Principal भी इस पे ही बेस्ड है। उसने बोला कि जो इनका सम होता है फ्रीक्वेंसीज का, जो सम होता है टोटल फ्रीक्वेंसीज का, यानी कि ए प्लस बी, ये हमेशा कितना होता है, वन होता है। मान लो अगर ये है जीरो पॉइंट सिक्स तो ये होएगी जीरो पॉइंट फोर हमेशा। तो अगर ये वन है तो देखो A plus B is equal to क्या है, वन है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर कर दो <clears throat> तो वन का भी होल स्क्वायर हो जाएगा। तो आप लोगों को पता होगा वन को अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन ही आता है, तो A plus B whole square भी क्या आएगा, वन, तो A square plus B square plus two A B भी क्या आएगा, वन ही आएगा। यही बता रहा है। और इसकी फ्रीक्वेंसी भी बताई हुई है कि भाई ये डबल हो जाती है एक की फ्रीक्वेंसी और दूसरे की टू ए बी हो जाती है। तो ये वीन, Hardy-Weinberg Principal ने बताया, बड़ा आसान सा है, आराम से निकाल लेंगे। उन्होंने एक चार्ट भी दिया है, देखो ये चार्ट उन्होंने दिया है, यहाँ से देखो कि अगर हम नंबर ऑफ इंडिविजुअल देखें तो उसका ना एक ही होता है कि भाई मिडिल साइज इंडिविजुअल के फेवर में रहता है। तो जो मिडिल साइज इंडिविजुअल के फेवर में रहता है, मीडियम रहता है, ठीक है। और एक होता है कि पीक जो है एक साइड को शिफ्ट हो गई है, इसको डायरेक्शनल बोलते हैं टाइप। और एक जो होती है ये जो एक माइनर की टाइप को शिफ्ट हुई है और एक मेजर की टाइप को शिफ्ट हुई है, ठीक है। और ये तो ये तो एक ही साइड को शिफ्ट हुई थी, ठीक है। तो इस तरह की होती हैं, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं हम, पहले वाले कर्व को हम स्टेबलाइजिंग बोलेंगे, दूसरे को डायरेक्शनल और तीसरे को इस वाले को डिसरप्टिव बोलते हैं। खराब वाला कर्व होता है, ऐसे नहीं कि भाई किसी की तरफ कम वाले की तरफ झुक जाओ और स्मॉल वाले की तरफ झुक जाओ। देखो अभी मैंने आपको दिखाया था ना, वो फॉर्मूला वाला फॉर्मूला वाला दिखाया था, तो ये था, ठीक है। अब इसमें देखो ये वाला फॉर्मूला लगाया हुआ ना, इसकी वैल्यू होती है बाइनोमियल एक्सपेंशन था इसी का, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि भाई इस तरह से इसकी डायरेक्शन इंडिकेट होती है। हार्डी वीनबर्ग ने बताया कि अपनी फ्रीक्वेंसी वो इस तरह से चेंज करते हैं पॉपुलेशन में, और इसको जो बोलते हैं <clears throat> उसको बोलते हैं हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम। तो उन्होंने कहा था पाँच फैक्टर इस पर काम करते हैं, ये जो पॉपुलेशन ने बताया ना, इस पर पाँच फैक्टर काम करते हैं। तो पहला फैक्टर है जीन माइग्रेशन और जीन फ्लो। अब देखो इसको समझते जाना साथ साथ, जीन माइग्रेशन और जीन फ्लो कैसे है, जिसकी मान लो यहाँ पर एक पॉपुलेशन रहती है, यहाँ पर दूसरी पॉपुलेशन रहती है, ठीक है। यहाँ पर हैं पाँच लोग, अभी पाँच लोग नहीं रहते हैं लेकिन मैं ऐसे एग्जाम्पल पाँच लोग रहते हैं और यहाँ पे रहते हैं दो लोग। तो अभी इन्होंने क्या किया, दो यहाँ से शिफ्ट कर गए और यहाँ चले गए, तो यहाँ पे कितने हो गए चार, और यहाँ पे कितने रह गए तीन। तो भाई देखो इसी तरह से जीन भी माइग्रेट कर सकती है, ठीक है, जीन भी माइग्रेट कर सकती है ना इस तरह से। तो इस तरह से होता है इसमें चेंजेस की भाई जीन माइग्रेट कर गई तो चेंज आ गया सडन से, चेंज आ गया सडन से तो पॉपुलेशन चेंज हो गया। एक होता है जेनेटिक ड्रिफ्ट। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, ये नंबर वन था जीन माइग्रेशन और जीन फ्लो। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, इसमें क्या होता है, जैसे मान लो एक जगह पे ना चींटियों ने अपना अपना बनाया हुआ है, घर बनाया हुआ है चींटियों ने अपना, ठीक है, चींटियों की ऐसे एंट हिल होती है ना, चींटियों ने घर बनाया हुआ है। अब यहाँ पे क्या हुआ, एंट ईटर आ गया, ठीक है, यहाँ यहाँ पे क्या है, एंट ईटर आ गया और ये सारी चींटियाँ खा गया, सारी चींटियाँ खा गया। तो इस पर्टिकुलर एरिया से चींटी पूरी गायब हो गई। तो इससे क्या हुआ कि एक पॉपुलेशन क्या है अचानक से गायब हो गई उसमें से, क्योंकि वो एक छोटे एरिया में रह रही थी। तो इसको बोलते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट, एकदम से पॉपुलेशन खत्म हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है म्यूटेशन। म्यूटेशन अभी हमने हुगो डी व्राइज करा था ना कि थोड़ा सा पॉइंट म्यूटेशन आया, डीएनए में चेंज हुआ, कोई जीन इसकी गायब हुई या फिर ऐड हुई या कुछ भी हुआ, चेंज हुआ, एकदम से नई स्पीसीज बन गई, ठीक है। नेक्स्ट है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। अब ये मैं आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा होगा कि भाई काइटिन स्टेज में चेंजेस आते हैं ना, रिकॉम्बिनेशन बनते हैं, तो नए नए रिकॉम्बिनेशन भी बन सकते हैं। और एक हो गया नेचुरल सिलेक्शन, वो तो हमने अभी बहुत अच्छे से पढ़ा है कि नेचर कैसे सेलेक्ट करती है चीज़ों को, ठीक है। तो पाँच हो गए, पहला पॉइंट हो गया माइग्रेशन और जीन फ्लो, दूसरा पॉइंट हो गया जेनेटिक ड्रिफ्ट, थर्ड पॉइंट हो गया म्यूटेशन, फोर्थ पॉइंट हो गया genetic recombination and five point हो गया नेचुरल सिलेक्शन। तो ये फाइव फैक्टर्स हैं Hardy-Weinberg इक्विलिब्रियम को जो कि इफेक्ट करते हैं, एलील फ्रिक्वेंसी को इफेक्ट करते हैं। अब देखो एक इसमें टर्म दी हुई है फाउंडर इफेक्ट। जेनेटिक ड्रिफ्ट तो मैंने बता दिया। फाउंडर इफेक्ट क्या होती है, इसमें क्या होता है कि जो ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन होती है becomes founder and effect is called as the founder इफ़ेक्ट। अब कैसे, देखो मान लो यहाँ पर चींटियों की बॉम्बी थी, यहाँ पे आंट ईटर जो है घुस गया और इसने सारी चींटी खा ली। अब इसमें से क्या हुआ, दो चार चींटियाँ यहाँ से बच गई, ठीक है, यहाँ से तो पूरी पॉपुलेशन खत्म हो गई, ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन है ये यहाँ आ गई और इन्होंने कहा भाई यहाँ आंट ईटर नहीं आता है, तो यहाँ इन्होंने अपनी हिल बना ली। अब दो तीन चींटियों से स्टार्ट हुई थी, धीरे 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 उन्होंने अपनी पॉपुलेशन को बढ़ा लिया और यहाँ पर ना एक नई जो है उनकी एंट हिल बन गई और जो पूरी पॉपुलेशन है वो बस गई। यहाँ से जहाँ जो खत्म हो चुकी है पूरी सी ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन जो है, तो यहाँ की के लिए वो नई पॉपुलेशन बन गई, तो इसको ये जो है फाउंडर पॉपुलेशन बन गई, मतलब एक बड़ी सी पॉपुलेशन बन गई यहाँ पर ये, तो इसको बोलते हैं फाउंडर इफेक्ट। यानी कि एक जगह जो कि कोई कम पॉपुलेशन थी, थोड़ी पॉपुलेशन थी, लेकिन दूसरी जगह पे जाकर वो अपनी संख्या इतनी बढ़ा लेती है, तो उसको बोलते हैं फाउंडर इफेक्ट। तो the original drifted population becomes founders, that is called as the founder effect. ठीक है, तो ये था इसमें पॉइंट, इसमें सारे पॉइंट मैं बता चुकी हूँ सारा, कोई ऐसा बताने वाला नहीं है। अब देखो ब्रीफ अकाउंट ऑफ Evolution, इन्होंने बोला कि भाई जो लाइफ फेड थी वो टू मिलियन, सॉरी टू बाया, यानी टू बिलियन ईयर्स एगो या टू थाउजेंड मिलियन ईयर्स एगो बती थी, और उस समय पे ना ऑक्सीजन थी नहीं भाई, ऑक्सीजन थी नहीं, तो ऑक्सीजन बनेगी कैसे जब ऑक्सीजन थी नहीं, ऑक्सीजन थी नहीं, ठीक है, रिडक्श-, रिडक्टिव एनवायरनमेंट था, ऑक्सीडाइजिंग एनवायरनमेंट था ही नहीं। लेकिन धीरे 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 क्या हुआ कि ऑक्सीजन बननी स्टार्ट हुई। अब पहले सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले आपको पता है कोकरवेट और माइक्रोस्फीयर आया, फिर सिंगल सेल्ड बनाया। अब ये जो सिंगल सेल्ड वाला जो ऑर्गेनिज्म था ये भाई कीमो ऑटोट्रॉफ्स था, ये याद रखना, कीमो ऑटोट्रॉफ्स था और ये एरोबिक नहीं था, एनारोबिक था, ठीक है, एयर की प्रेजेंस में नहीं, एब्सेंस में। कीमो ऑटोट्रॉफ था, केमिकल लेता था और अपना खाना बनाता था, ठीक है। सबसे पहले कीमो ऑटोट्रॉफ्स आए अगर लिविंग की बात करें तो, उसके बाद कीमो ऑटोट्रॉफ्स के बाद आए ऑटोट्रॉफ्स, फोटो ऑटोट्रॉफ्स। अब देखो जैसे कि ये फोटो ऑटोट्रॉफ्स हैं, तो ये जो फोटो ऑटोट्रॉफ्स हैं, अब फोटो ऑटोट्रॉफ्स का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में आता है भाई ऑक्सीजन रिलीज कर दी होगी। नहीं भाई, इन्होंने ऑक्सीजन रिलीज नहीं करी, ठीक है, ये भी एनारोबिक थे, एनारोबिक, इन्होंने भी ऑक्सीजन रिलीज नहीं करी। इन्होंने जैसे कि आपने वो सल्फर बैक्टीरिया पढ़ते हैं ना, एच टू एस से कंबाइन वाटर की जगह एच टू एस होता है और एस निकालता है, सल्फर निकालता है, तो ये इन्होंने भी नहीं ऑक्सीजन निकाली फोटो ऑटोट्रॉफ्स ने। उसके बाद आए एरोबिक वाले, उन्होंने निकाली ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये सबसे पहले ध्यान रखना, पहले कीमोऑटोट्रॉफ्स आए, वो भी ऑक्सीजन रिलीज नहीं करते थे, फिर फोटो ऑटोट्रॉफ्स आए, वो भी ऑक्सीजन रिलीज नहीं करते थे, तो ये ध्यान रखना है। उसके बाद जो ऑटोट्रॉफ्स आए वो ऑक्सीजन रिलीज करते थे। तो बेसिकली एनसीईआरटी में तीन एरा दिए हुए हैं, ये, ये एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ था जो मैंने बताया आपको।
लेकिन बता दिया क्योंकि मुझे लगा ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बता दिया। चलो नेक्स्ट करते हैं। पैलियोजोइक, मीजोजोइक और सीनोजोइक, ठीक है। अभी जो हम एरा में रह रहे हैं वो क्वार्टिनरी में रह रहे हैं, ठीक है, इसके पार्ट्स जो हैं, ठीक है। अब सीनोजोइक एरा में हम रह रहे हैं, तो पहला था पिलोजोइक एरा, तो इसमें जो सबसे नीचे है सिलोरियन, ठीक है, डिवोनियन, कार्बोनिफेरस और पर्मियन, और इसके आगे ही बताया हुआ है, ये तो आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, इसमें समझाने जैसी कोई बात नहीं कि सिलोरियन में क्या आया, डिवोनियन में क्या आया, कार्बोनी और पर्मियन, तो इसको ना आप ना ऐसे याद कर सकते हो, P C D S, P C D S यानी पर्मिनियन, परमीन, पर्मियन, कार्बोनिफेरस, डिवोनियन और सिल्यूरियन। और ये तो बड़ा आसान है, ट्राइसेरिक और जुरेसिक, भाई मूवी देखी है ना जुरेसिक पार्क, तो उससे भी याद रखना डायनासोरस कब आए थे, बड़े अच्छे से फ्लोरिस्ट हुए थे इसमें जुरेसिक टाइम पे, मीजोजोइक एरा के। और जो ट्राइसिक में ना था, यहाँ इसका ओरिजिन स्टार्ट हो गया था, लेकिन भाई इनका क्या बोलते हैं उसको, गोल्डन एज थी जुरेसिक एरा जो थी, मीजोजोइक एरा की, जुरेसिक टाइम जो था उनका, जुरेसिक पीरियड जो था वो गोल्डन एरा था। तो वो जुरेसिक पार्क मूवी से याद रखना कि इसमें डायनासोर्स आ गए, भाई रेप्टाइल्स आ गए थे इसमें अच्छे से। उसके बाद क्रिटेशियस आए, क्रिटेशियस जब आए तो भाई ये जो थे निकल लिए थे कौन, रेप्टाइल्स, डायनासोर्स, ठीक है। उसके बाद सीनोजोइक एरा में आ जाओ, tertiary and then quaternary. Quaternary में भाई अब जो है टाइम वो क्वार्टिनरी चल रहा है, ठीक है। तो एंजियोस्पर्म ये सब चीज़ें जो आज की टाइम की हैं वो अब इसमें रहेंगी, बाकी सारा आप लर्न कर लेना, इसमें तो लर्न करना ही पड़ेगा आपको, समझाने वाली जैसी कोई चीज़ नहीं है, जो इंपॉर्टेंट थी बता दी मैंने। तो ये याद कर लेना, पैलियोजोइक, मीजोजोइक और सीनोजोइक। और जो इसमें दिया हो ना एनसीईआरटी में, इसमें से क्वेश्चन आ जाते हैं कि भाई ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा कि कौन से पीरियड में थे, जुरेसिक पीरियड में थे डायनासोर्स, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकता है कि कौन से एरा में थे, पैलियोजोइक, मीजोजोइक या सीनोजोइक या कोई और, <laughs> तो आपको आंसर लगाना पड़ेगा मीजोजोइक, तो ये भी याद करना है। अब देखो इसमें जोलेस, इन्होंने बोला कि भाई जोलेस जो फिश थी वो three fifteen million year ago जो है वो बन गई थी। तो जब हमने इलेवंथ क्लास में करा था, ठीक है, different different jawless fish, Agnatha पढ़ा था ना हमने, एग्नेथा, तो ये वो वाली फिश है, एग्नेथा वाली, ठीक है। फिर गनंथा पढ़ा था, गनंथोस्टोमा पढ़ा था ना, जिसमें जा आ गया था, तो जोलेस एग्नेथा वाली फिश है ये, ठीक है। तो उसके बाद धीरे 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 क्या Evolution होता चला गया, और ये जो है ये आप याद रखने वाली है कि 350 मिलियन ईयर्स अगो एक फिश थी जो कि 1938 में साउथ अफ्रीका में पाई गई, जिसका नाम था कोइलाकैंथ। और ये जो थी लोब फिन वाली फिश थी, चलती थी बाहर जमीन के, जमीन पे चलती थी ये फिश, और इसको माना गया था कि एक्सटिंक्ट हो गई है ये 1938 में। ये जो कोइलाकैंथ फिश थी ना, इसको बोला, सोचा गया था कि एक्सटिंक्ट हो गई है, लोब फिन थी ये। एक्चुअली में जो एम्फीबियन होते हैं ना, फ्रॉग वगैरह, ये इसकी मिसिंग लिंक मानी जाती थी कि भाई ये फिश और एम्फीबिया की मिसिंग लिंक है। अब देखो यहाँ पे ना बड़ा पीरियड दिखा रखा है डायनासोर्स वाला, ये मैंने आपको बता दिया था।
कि डायनासोर्स कब आए थे, है ना? तो ये डायनासोर्स वाला एक्सटिंक्ट हो गए ये। कब इस एक्सटिंक्ट हो गए थे? क्रिटिशियस और टर्चरी पीरियड में जो है ये एक्सटिंक्ट हो गए थे। तो ये इनका एक्सटिंक्ट वाला टाइम था। और जुरेसिक वाले में तो बड़े फ्लोरिस्ट थे और ये कौन कौन से डायनासोर कहाँ कहाँ एक्सटिंक्ट हुए थे ये भी इसमें दिखाया हुआ है। ये आप लोग रट लेना अच्छे से। और जो अर्ली रेप्टाइल्स हैं, वो एक्सटिंक्ट हो गए थे कार्बोनिफेरस पीरियड में, ठीक है? परमीनियन और ये तो सबसे पहले जो एक का टाइम चल रहा है ना तो ये आप ध्यान रखेंगे कब से स्टार्ट हुए थे, कहाँ फ्लोरिस्ट हुए थे, कहाँ एक्सटिंक्ट हुए थे, ये सारा। और आप सबको पता है कि ये जो क्या बोलते हैं इनको, ट्राइनोसोरस थे, रेक्स थे, ये बीस फीट की हाइट के थे, सोचो। और डैगर लाइक टीथ थे उसके, अगर अभी हो तो क्या करें वो, है ना? हम तो उनके लिए ना, जैसे हम लोग खाते हैं ना नॉन वेजिटेरियन लोग जो होते हैं ना वेजिटेरियन के लिए नहीं बात करी नॉन वेजिटेरियन वो मुर्गी की टांग टांग को बड़े अच्छे से खाते हैं। तो ये भी हमें मुर्गा समझ के खाते हैं ना, और कच्चा ही खाते हैं, पकाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, सोचो। तो अच्छा होता है कि वो चले गए, और बाकी जो रेप्टाइल्स हैं, अब छोटे छोटे रेप्टाइल्स हैं, उनसे हमें डर नहीं लगता है ना, वैसे आजकल भी लोग डरते हैं छिपकली से। चलो नेक्स्ट करते हैं। तो ये फ़िश जो है, उनसे एम्फीबियन हुए रेप्टाइल्स फिर उसके बाद रेप्टाइल्स है ना तो ये जो थी मिसिंग लिंक थी को इलास्टिक जो थी वो 1938 में वो मिलती है, मिली थी ना साउथ अफ्रीका में लो फिन्स वाली फ़िश, ठीक है, ये याद रखनी है। और ये तो मैंने जस्ट आपको बता दिया कि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि ट्राइनोसोरस कितने फिट के थे, ये नहीं आएगा, ठीक है। <clears throat> तो स्मॉल साइज़ रेप्टाइल्स आज भी मिलते हैं, आप लोगों ने देखा होगा। फ़र्स्ट मैमल्स जो थे वो श्रू की तरह थे, श्रूज जैसे होते हैं ना श्रू, उसकी तरह थे फ़र्स्ट मैमल्स, ठीक है। फोसिल स्मॉल साइज़ मैमल्स के मिलते हैं अभी भी हमें, ठीक है। जो फोसिल से पता लगा सकते हैं हम कि फोसिल से कि भाई पहले कैसे थे, और फोसिल्स एक्चुअली में होते क्या हैं। देखो फोसिल्स ना किसी भी ऑर्गेनिज्म के रिमेन्स हो सकते हैं, उसका फुटप्रिंट्स भी हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है जो हमें उसकी इंफॉर्मेशन दे, और लेकिन वो पहले टाइम का हो, उसे फोसिल्स बोलते हैं, ठीक है। अब जैसे अब इसमें ना Evolution ऑफ़ हॉर्स कैसे हुई, एलिफेंट कैसे हुई, डॉग, इनकी भी बड़ी सुंदर सुंदर स्टोरी है, आपको टाइम हो तो पढ़ लेना स्टोरी। मैं तो आपको मैन की स्टोरी बताने वाली हूँ कि मैन की स्टोरी क्या थी Evolution की। चलिए अब पढ़ते हैं मैन की स्टोरी पर, ठीक है। आते हैं मैन की स्टोरी पर, बड़ी इंटरेस्टिंग इसकी स्टोरी है क्योंकि हमारी खुद की स्टोरी है, तो हमारी खुद की स्टोरी है, थोड़ा इंटरेस्ट लेना है इसमें। पंद्रह million years ago, fifteen million years ago क्या हुआ, प्राइमेट्स आए। प्राइमेट्स बोलते हैं ना हम लोगों को, प्राइमेट्स। और कौन कौन आते हैं प्राइमेट्स में, जरा बताओ। मंकी आते हैं, बिल्कुल मंकी आते हैं प्राइमेट्स में। और कौन आते हैं, एप्स आते हैं, चिंपांजी आते हैं नहीं, ठीक है, प्राइमेट्स में। तो ये जो प्राइमेट्स होते हैं पता ना कौन होते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल वाले, ठीक है, ध्यान रखना है इसमें। तो पहले जो आए ड्रायोपिथिकस आए, ठीक है, और रामापिथिकस आए, ये एग्जिस्ट करते थे। अब ये ऐसे वॉक करते थे जैसे गोरिल्ला और चिंपांजी वॉक करता है ना, ऐसे वॉक करते थे। लेकिन इनमें जो मोर में, जो रामापिथिकस था, रामा मतलब भगवान से, राम भगवान थे ना, वो मैन थे, तो ऐसे कहना वो मैन लाइक कैरेक्टर थे। ड्रायोपिथिकस में इतने कैरेक्टर नहीं थे मैन लाइक, वो एप लाइक कैरेक्टर्स थे। तो ऐसे बोल सकते हैं कि ड्रायोपिथिकस पहले वाला था और उसके बाद वाला रामापिथिकस था, ठीक है। तो फ्यू फॉसिल्स बोन्स में मिली हैं, कहाँ मिली हैं? इथोपिया में मिली है और तंजेनिया में मिली है, जिससे हमें पता लगा कि भाई ये थे। उसके बाद कुछ होमिनिड करेक्टर्स आए धीरे धीरे मैन में, और जब हमने देखा जावा में हमें एक फॉसिल मिला तो हमें देखा कि वो चार फीट का बंदा है, बंदा इन द सेंस कि मतलब फॉसिल है, ठीक है। अब वो फॉसिल है, उसको बोला ऑस्ट्रेलियोपिथिकस, तो उन्होंने बोला चार फीट का ये है ऑस्ट्रेलियोपिथिकस का, और ये मोस्टली जो ना ग्रासलैंड में रहते थे और ऐसे बोला गया कि फ्रूट फ्रूट खाते थे, लेकिन थोड़े बहुत इनके स्टोन वेपन्स भी थे, लेकिन ऐसे बोला कि फ्रूट्स खाते थे। ऑस्ट्रेलियोपिथिकस चार फीट के थे, फ्रूट खाते थे। अब फिर उसके बाद मोर ह्यूमन लाइक कंडीशंस आए, जो होमो हैबिलिस था उसमें मोर ह्यूमन लाइक कंडीशंस थे, और उसकी जो ब्रेन कैपेसिटी ना इंटेलिजेंट आ गई। अब यहाँ से इनकी जो इंटेलिजेंस है बढ़ने लगी, 650 से 800 सीसी तक इसकी जो इंटेलिजेंस थी वो माइंड की कैपेसिटी थी, ठीक है। और उसके नेक्स्ट स्टेज पर आए होमो इरेक्टस, जिनकी थी 900 सीसी की कैपेसिटी माइंड की, ठीक है। और उनका फॉसिल कहाँ मिला था? जावा में, नाइनटीन एटीन नाइनटी वन में, ठीक है। होमो इरेक्टस का फॉसिल कहाँ मिला था? जावा में, ठीक है। ये आ सकता है क्वेश्चन, जावा में मिला था होमो इरेक्टस का फॉसिल्स जो है 1891 में, है ना। टाइम मोस्टली नहीं पूछा जाता। तो होमो इरेक्टस का जो ब्रेन था वो था 900 सीसी का। होमो इरेक्टस जो है वो मीट खाते थे। अभी तक तो क्या सोच रहे थे कि हम फ्रूट व्रूट खाते होंगे, लेकिन अब भाई ये समझदार हो गया, अब पता लगा मार के खाना भाई इंसान को, है ना, या फिर एनिमल को। मतलब देखो कितना इंटेलिजेंट होता जाता है तो ह्यूमन तो कितना मतलब क्रूल होता जाता है। मतलब कहाँ ये फ्रूट व्रूट खाते थे, अब देखो खाने लगे, मीट खाने लगे, है ना, इंटेलिजेंट होने लगे। तो इरेक्टस इंटेलिजेंट, अब इरेक्टस के नाम से पता लग रहा है कि भाई ये ह्यूमन की तरह चलता था दो पैरों पे ये, ठीक है। फिर उसके बाद आए नीदरथल मैन, भाई ये भी बड़ा इंटेलिजेंट पर मैन था। इसकी जो ब्रेन कैपेसिटी थी वो 400 सीसी की थी। और जो आज का मैन है ना, आज का मैन है वो है होमोसेपियंस, उसकी ब्रेन कैपेसिटी तो बड़ी ज़्यादा है, ठीक है, 1600 समथिंग है उसकी ब्रेन कैपेसिटी। तो जो जो नीदरथल मैन थे उनको जो होमोसेपियन की जो स्पीसीज थी ना उसने पूरा सी बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया। क्यों? क्योंकि जो ज़्यादा इंटेलिजेंट थे। अब देखो यही होता ना कि जो ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन होता है वो नीचे वाले को उसकी जो कहते ना दया वया वो सब खत्म होती चली जाती है। देखते हो ना आप, जो कम इंटेलिजेंट पर्सन होता है उसके दिल में ज़्यादा दया होती है, जो देखते हो ना ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन होता है उस वो इतना नहीं होता है ना, उसके इमोशंस कम होते हैं। खैर ये तो <clears throat> साइंटिफिक नहीं है जो मैं बोल रही हूँ, लेकिन ऐसा मोस्टली देखने को मिलता है। चलो आगे करते हैं। तो होमोसेपियंस जो थे वो अफ्रीका में अरोज हुए, ऐसा बोला जाता है। अफ्रीकन थे भाई हम लोग पहले, ठीक है। <laughs> मतलब होमो होमोसेपियंस की जो स्पीसीज थी वो अफ्रीका में हुई और फिर डिस्टिंक्ट रेस में बढ़ गई। आइस एज के टाइम में सेवेंटी फाइव थाउजेंड से ten thousand years ago Homo sapiens arose हुए थे, ऐसा माना जाता है। और जो फ्री प्री हिस्टोरिक केव्स हैं वो एटीन थाउजेंड ईयर्स एगो वो मतलब आर्ट करने लग गए थे केव्स के अंदर। और एग्रीकल्चर उन्होंने almost ten thousand years back start कर दी थी। उससे पहले वो जो थे वो बंजारों की तरह घूमते रहते थे, एग्रीकल्चर नहीं करते थे। तो ऐसा माना जाता है, इट इज़ कंसिडर्ड, और जो एविडेंसेस है वो ऐसे मिलते हैं कि उन्होंने टेन थाउजेंड ईयर्स एगो जो है वो फार्मिंग स्टार्ट की थी, एग्रीकल्चर किया था। और फिर उसके बाद धीरे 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 सिविलाइजेशन होती चली गई। तो ये था complete chapter of evolution. I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। So like, subscribe and share and thank you.